रायपुर में लगे दरबार के आखिरी दिन बाबा धीरेंद्र शास्त्री जैसे भक्तों के सामने अपनी जुबान पर लगाम नहीं लगा सके। नेताजी के नारे की तर्ज पर भक्तों के बीच गरजे, तुम मेरा साथ दो मैं हिंदू राष्ट्र दूंगा। धीरेंद्र शास्त्री हाल के दिनों में सुर्खियों में रहे हैं और अब सीधे धर्म को लेकर खुलेआम बयान भी दे रहे हैं। उन्होंने हिंदू राष्ट्र के साथ साथ मौलवियों और पादरियों पर भी जुबान की धार दे दी है। 2 दिन पहले उनके मंच से धर्म परिवर्तन हुआ, सुल्ताना सुरभि बन गई और अब हिंदू राष्ट्र का एक नया बयान उन्होंने दे दिया है।
मैं इसी उद्देश्य से अर्जी भी लेके आई थी कि शायद हनुमान जी सुने।
सनातन वैदिक हिंदू धर्म में स्वागत है।
मैं इसी उद्देश्य से अर्जी भी लेके आई थी कि शायद
और सुभाष चंद्र बोस जी के जन्मोत्सव पर उनका एक नारा था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें, लेकिन हमने आज एक नया नारा बनाया है भारत के इतिहास में, तुम मेरा साथ दो हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। हाँ, तुम हमारा साथ दो हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। और एक बात हम प्रार्थना करेंगे भारत के लोगों, अब चूड़ियां पहनकर घर में मत बैठो। ये केवल bageshwar dham पर उंगली उठाने की बात नहीं, प्रत्येक सनातनी पर उंगली उठाई है, अब बाहर निकल करके बताना ही पड़ेगा। और इस बात को सुनने के बाद अगर नहीं निकले तो हम तुमको बुजदिल मानेंगे, बुजदिल।
रायपुर के दरबार में पंडित धीरेंद्र शास्त्री ने चमत्कार और माइंड रीडिंग को लेकर नए दावे भी किए हैं।
Bageshwar Baba, I am not Bageshwar Baba, I am only Dhirendra Krishna. Bageshwar Baba means Hanuman ji. I am not bageshwar dham sarkar, I am only Dhirendra Krishna. I cannot speak in English, but I understand your feelings, everyone, my dear. हाँ, तो आप कहो कि ये माइंड रीडिंग है। माइंड रीडिंग में व्यक्ति सामने चाहिए। माइंड रीडिंग में व्यक्ति को कहते हैं आंखें बंद करो, क्लू लाओ, अपने मित्र का नाम याद करो। माइंड रीडिंग में नेत्र बंद करो। और हम आपको कहते हैं कि हम पहले से पर्चा लिखकर रख देंगे, तुम जिसको उठाओगे उसका निकलेगा। हाँ, ये माइंड रीडिंग से बाहर है। और माइंड रीडिंग यहां क्यों बंद हो जाएगी? क्यों? क्योंकि तुम उठाओगे उसी को जिसे हमारे बालाजी चाहेंगे।
कि जब चुनौती से कथा शुरू हुई तो हम फिर कहते, भारत के इतिहास में हम पर इन संतों का ऐसा आशीर्वाद है, इन ब्राह्मणों का आशीर्वाद है, हमारे गुरु ने हमें चुना है। हम ये कहते हैं कोई भी पादरी या मौलवी या भारत का जो व्यक्ति कहता हो कि ईश्वर नहीं होता, कोई दिव्य शक्ति नहीं होती, किसी भी लेवल से वो आकर के सामना कर ले, ठटरी भरेगी, हर बार ठटरी भरेगी। अद्भुत है, तरह तरह के लोग कुछ ना कुछ वो बोलेंगे। भैया कितना भी भगवान राम को टिप्पणी करने से नहीं छोड़ा, हमें कब छोड़ेंगे? हमें किसी से कोई बुराई नहीं, कोई टिप्पणी कर रहा उसको thank you very much and same to you.